स्वागत है साथियों, दृष्टि क्विक बुक की समरी लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं आज प्राकृतिक वनस्पति। भूगोल के चैप्टर वाइज लगभग सिक्स चैप्टर्स आपके कंप्लीट हो चुके हैं, जिनका प्लेलिस्ट में विजिट करें, वहाँ से आपको सारे वीडियोज़ अवेलेबल हो जाएंगे। तो बहुत शॉर्ट में देखेंगे जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं प्राकृतिक वनस्पति से संबंधित। जहाँ पे इम्पोर्टेंट फैक्ट होते हैं मैं उनको वहाँ थोड़ा सा ज़्यादा डिस्कस करता हूँ। तो आइए शुरू करते हैं प्राकृतिक वनस्पति। प्राकृतिक वनस्पतियों में क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर दोनों वितरण किया जाता है। तो यहाँ पर वर्षा के आधार पर किया गया है वर्गीकरण। वर्षा की मात्रा देखें, अगर 250 सेंटीमीटर से अधिक है तो वहाँ पर होगा उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति। और इसके जो प्रमुख वृक्ष हैं वह हैं आबनूस, महोगनी, रोजवुड, रबड़, सिनकोना, बांस, एक प्रकार की घास जिसे कहा जा सकता है। अगर 200 से 250 सेंटीमीटर तक वर्षा है तो ये अर्ध सदाबहार वनस्पति में आएगा। साइडर, हुलक, कैल मुख्य प्रजातियां हैं। 100 से 200 सेंटीमीटर की वर्षा तक का नाम होगा उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वनस्पति, आर्द्र पर्णपाती वनस्पति। सागौन, टीक, साल, शीशम, चंदन, अर्जुन, सहतूत आदि। 70 से 100 सेंटीमीटर तक वर्षा होगा तो होगा शुष्क पर्णपाती वनस्पति या उष्णकटिबंधीय सवाना। इसके प्रमुख होंगे तेंदू, पलास, अमलतास, बेल, खैर, अक्सलवुड आदि। 70 सेंटीमीटर से कम वर्षा जहाँ पर होती है वहाँ पर शुष्क कटीली वनस्पति होगी, नीम, खजूर, बबूल वगैरह इसमें होंगे। जहाँ 40 से 60 सेंटीमीटर तक वर्षा होगी वो सवाना वनस्पति होंगे, इसमें छोटे वृक्ष या घास होते हैं। जो 50 सेंटीमीटर से कम होगा वो मरुस्थलीय वनस्पति होगी, जिसमें अकासिया, नागफनी इत्यादि पाए जाते हैं। तो छोटा सा टेबल यहाँ डिस्कस किया गया है, इन्हीं को आगे यहाँ पर आगे एक्सप्लेन किया गया है। तो आइए देखते हैं ट्रॉपिकल एवरग्रीन वेजिटेशन। तो इनका जो रेनफॉल होगा वहाँ पे 250 सेंटीमीटर से अधिक होगा। इनका नाम है उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदापर्णी वनस्पति। तो चूँकि उष्णकटिबंधीय हैं, ट्रॉपिकल हैं, एवरग्रीन हैं, सदाबहार हैं <clears throat> वेजिटेशन वनस्पति। तो जो उष्णकटिबंधीय वनों की शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता है, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, ये सबसे सर्वाधिक होती है। तो कभी-कभी ये पूछा जा सकता है कि इसका विकास जो है वो कहाँ पर है, पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढाल पर, केरल, कर्नाटक, उत्तर पूर्वी क्षेत्र की पहाड़ियों, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। तो आपने जलवायु वाला लेक्चर पढ़ा होगा, जहाँ पर वर्षा अधिक है वहाँ पर इनकी मात्रा अधिक होगी। तो घास वगैरह इसमें प्रायः अनुपस्थित होती है, क्योंकि इसमें हमेशा वर्ष भर हरे भरे पेड़ रहते हैं, इसलिए सदाबहार वन होते हैं। वृक्ष हैं इसमें cinchona, mahogany, rosewood, orchid, fern, आबनूस, बांस, ताड़, ये सब इसमें बृहतायत में पाए जाते हैं। लकड़ियाँ कठोर होती हैं, इनका दोहन नहीं हो पाता है क्योंकि इनको निकालना बड़ा कठिन होता है, लेकिन चूँकि मशीनों के माध्यम से अब निकाला जा सकता है। अगर देखें तो अंडमान निकोबार को इस वन का घर कहा जाता है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पतियों का घर कहा जाता है। आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण वृक्ष बहुतायत में मिलते हैं, जैसे विशालकाय डिप्टोकार डिप्टेरोकार्पस और टर्मिनालिया। तो ये अंडमान और निकोबार में पाए जाते हैं। छोटा सा मैप भी यहाँ प्राकृतिक वनस्पतियों का डिस्कस किया गया, कौन सा कहाँ पर है वो भी आप बुक में देख सकते हैं।
वर्षा की मात्रा यदि थोड़ी कम होती है, सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट होता है तो वहाँ पर 200 से 500 सेंटीमीटर की वर्षा देखी जा सकती है। ये होता है आर्द्र शीतोष्ण पर्णपाती वनस्पति क्षेत्र के बीच लगभग होती है ये। इसके प्रमुख क्षेत्र हैं आंड निको, अंडमान निकोबार, सह्याद्री और मेघालय के पठार। जो झूमिंग कृषि है उसकी वजह से इनका ह्रास अधिक हुआ है। साइडर, होलक, कैल, गुर्जन, लॉरेल, चंपा, रोडबुज आदि हैं, इसमें आसान है, इनका दोहन आसानी से किया जा सकता है। इसके बाद आता है ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडुअस वेजिटेशन, उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वार्षिक वनस्पति। तो जहाँ 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा है इनको पर्णपाती वनस्पति भी कहा जाता है। मानसूनी जलवायु का प्रभाव इन पर अधिक होता है। इन वनों से जो लकड़ियाँ प्राप्त होती हैं उनका वाणिज्यिक महत्व अधिक है, जैसे साल, सागौन, शीशम, बेंच, चंदन, आंवला, सहतूत, महुआ वगैरह। इस प्रकार अगर देखें तो ड्राई ट्रॉपिकल वेजिटेशन जो है इसको दो भागों में बांटा जा सकता है। एक ड्राई डेसिडुअस होगा और एक ड्राई थॉर्न वेजिटेशन होगा, यानी कि एक पर्णपाती होगा और एक कटीली होगा। तो शुष्क पर्णपाती जो है वो 70 से 100 सेंटीमीटर जहाँ वर्षा होती है वहाँ पर ये पाए जाएंगे। ये वन भारत में सर्वाधिक बृहद क्षेत्रों में पाए जाते हैं। इसमें ते, तेंदू, बैल, बेल, खैर प्रमुख वृक्ष हैं, जैसे खैर वृक्ष की लकड़ी कत्था बनाने के लिए, तेंदू वृक्ष का प्रयोग बीड़ी बनाने के लिए किया जाता है। अगर ड्राई थॉर्न वेजिटेशन की बात करें, कटीली वनस्पति, तो 70 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। यहाँ निम्न किस्म की घास भूमियाँ पाई जाती हैं। जो उत्तरी उत्तर पश्चिमी क्षेत्र हैं, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात के, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ का कुछ क्षेत्र है, पश्चिमी घाट के वृष्टि छाया प्रदेश हैं, यहाँ पर ये पाया जाता है। बबूल, नागफनी, खजूर, खिचड़ी वगैरह यहाँ पर पाया जाता है। एक प्रमुख वृक्ष है पलाश, ये उत्तर प्रदेश और झारखंड का राजकीय पुष्प भी है। इसको एक नाम बुलाया जाता है जंगल की आग, फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट, और इसका जो वैज्ञानिक नाम है, वानस्पतिक नाम, वो है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा। तो पलाश को याद रखेंगे, दो राज्यों का ये राजकीय पुष्प है, जंगल की आग इसे कहा जाता है, फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट कहा जाता है, वानस्पतिक नाम है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा। सवाना वनस्पति की बात करें तो 60 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में वनस्पति पाई जाती है। ये छोटे वृक्ष और घास के एक प्रकार की वनस्पति है और उर्वरता की दृष्टि से ये कम समृद्ध होते हैं। जो डेजर्ट वेजिटेशन है 50 सेंटीमीटर से कम होती है। जो सबसे इम्पोर्टेंट है टाइडल वेजिटेशन, ज्वारीय वनस्पति। तो समुद्र तट और निम्न डेल्टाई भागों पर उच्च ज्वार के नमकीन जल का फैलाव इन क्षेत्रों में पाया जाता है। यहाँ की मिट्टी की प्रकृति दलदली होती है। जो डेल्टाई क्षेत्र है नदियों के पूर्वी तट पर, अंडमान निकोबार और कच्छ क्षेत्र में भी ये पाई जाती हैं। जो ज्वारीय वनस्पति, इनको कच्छ वनस्पति कहा जाता है। समुद्री और स्थलीय पारिस्थितिकी प्रणालियों के बीच एक सेतु सहजीवी संपर्क का कार्य करती हैं। भारत में सर्वाधिक ज्वारीय वनस्पति पश्चिम बंगाल में, और इनका जो क्रम है पश्चिम बंगाल के बाद गुजरात, फिर अंडमान और निकोबार के तटवर्ती क्षेत्रों में पाए जाते हैं। ज्वारीय वनस्पति उगने के लिए सभी तटवर्ती क्षेत्र उपयुक्त नहीं होते हैं। इसका कारण यह है कि ताज़े और खारे जल का उचित मिश्रण होना चाहिए। कीचड़ युक्त मृदा के समान नरम मृदा स्थल का होना आवश्यक है।
यहाँ प्रमुख वनस्पतियाँ हैं मैंग्रोव, सुंदरी, कैजुरिना, केवड़ा और बेंदी। जो सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं पश्चिम बंगाल के डेल्टाई क्षेत्रों में, इसकी वजह से इनका नाम पड़ गया है सुंदरबन डेल्टा। जो मैंग्रोव वनस्पति होती है, इसमें ऐसी जड़ें पाई जाती हैं जो ऊपर की तरफ आती हैं, गुरुत्वाकर्षण के विपरीत होती हैं, जहाँ से वो ऑक्सीजन वगैरह ले पाती हैं। तो इन वनों में सुनामी से इन, इन वनों का जो लाभ ये है कि सुनामी से बचाव होता है, तटीय कटाव को रोकने में, औषधीय उपयोग में, पक्षियों का आवास प्रदान करने हेतु इनका प्रयोग किया जा सकता है। जो ज्वारी वनों के नाम, इनके अलग अलग नाम देखने को मिलते हैं, जैसे कच्छ वनस्पति, अनूप वन, वेलांचली वन या मैनग्रोव वन। तो इनमें से कोई भी नाम इनके लिए प्रयोग किया सकते हैं। इनका एक मैप भी यहाँ दिया गया है, कहाँ पर कौन कौन से क्षेत्र हैं उनको यहाँ डिस्कस किया गया है। सुंदरबन का मैनग्रोव क्षेत्र है, महानदी का मैनग्रोव क्षेत्र है, कृष्णा गोदावरी का मैनग्रोव क्षेत्र, कावेरी डेल्टा का मैनग्रोव क्षेत्र, रत्नागिरी का मैनग्रोव क्षेत्र, गोवा का मैनग्रोव क्षेत्र, गुजरात का मैनग्रोव क्षेत्र, अंडमान निकोबार का। तो ये आपके ज्वारीय वनस्पति के क्षेत्र यहाँ पर दिए गए हैं। इनकी सूची भी यहाँ पर दी गई है। जो कच्छ वनस्पति अनुवांशिक संधान केंद्र है वो उड़ीसा में है, तो वो भी यहाँ पर डिस्कस किया गया है। भारत में जो मूंगा चट्टान स्थल हैं, जो कोरल रीफ्स हैं, वो है कच्छ की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप पाए जाते हैं। अब ज़रा वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं ऊंचाई के अनुसार। तो अगर 900 मीटर की ऊंचाई के बाद देखें तो जो पर्वतीय क्षेत्र है वहाँ पर जाने पर वनस्पति के विकास को वर्षा की मात्रा की अपेक्षा तापमान अधिक प्रभावित करता है। इसलिए ऊंचाई में वृद्धि के साथ तापमान में आने वाली कमी के कारण प्राकृतिक वनस्पति का विकास क्रमशः उष्णकटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंध, समशीतोष्ण, शंकुधारी और टुंड्रा वन के रूप में हुआ है। अगर देखा जाए तो प्रायद्वीपीय भारत की जो प्राकृतिक वनस्पतियां हैं उनकी जो स्थिति है वह निम्न अक्षांशीय भौगोलिक अवस्थिति के साथ औसत ऊंचाई कम और औसत तापमान अपेक्षाकृत अधिक रहता है, जिसके कारण यहाँ के ऊंचे पर्वतीय क्षेत्रों में भी शंकुधारी टुंड्रा के वनस्पति का विकास नहीं हो पाता, जबकि हिमालय में चूँकि उच्च अक्षांश पर है तो वहाँ पर होता है। तो मुख्यतः ये प्रायद्वीप में देखें तो पश्चिमी घाट, विंध्याचल, नीलगिरी पर्वत श्रृंखलाओं में पाए जाते हैं। तो चूँकि ये उष्ण कटिबंध में पड़ते हैं इसलिए ऊंचाई वाले क्षेत्रों में शीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पति और निचले क्षेत्रों में उपोष्ण कटिबंधीय वनस्पति पाई जाती है। नीलगिरी, अन्नामलाई, पालनी पहाड़ियों पर पाए जाने वाले शीतोष्ण कटिबंधीय आर्द्र पर्वतीय वनों को कहते हैं सोलास वन। तो सोलास वन इंपॉर्टेंट है, अक्सर कर पूछा सकता है कि दक्षिण भारत की जो पहाड़ियाँ हैं, नीलगिरी, अन्नामलाई, पालनी पहाड़ियाँ, उस पर जो शीतोष्ण कटिबंधीय आर्द्र पर्वतीय वन पाए जाते हैं उनको कौन से वन कहते हैं? तो सोलास वन कहते हैं। ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये वन सतपुड़ा और मैकाल की श्रेणियों में भी पाए जाते हैं। इनमें है magnolia, laurel, cinchona, wattle, eucalyptus, elm इत्यादि प्रमुख हैं। जो यूकेलिप्टस है उसको पारिस्थितिक आतंकवादी की भी संज्ञा दी जाती है। इसमें एक मैप बनाकर दिया गया है कि 900 मीटर की ऊंचाई पर उपोष्ण कटिबंधीय आर्द्र पर्वतीय वन और उसके ऊपर समशीतोष्ण आर्द्र पर्वतीय वन है। जो ऊंचाई वाले क्षेत्र हैं इनको कहेंगे सोलास वन, जो यहाँ मैप पर दिया भी है। अगर यही हिमालय की बात करें प्रायद्वीप के अलावा तो 900 मीटर की ऊंचाई तक पूर्वी हिमालय से पश्चिमी हिमालय की ओर जाने पर वर्षा की मात्रा में कमी आती है, यानी कि पूर्व से पश्चिम जैसे जाएंगे कमी। ये स्टेटमेंट खूब पूछे जाते हैं, इसलिए इसको ध्यान से सुनिएगा।
जिसके कारण उष्णकटिबंधीय वनस्पति का विकास क्रमशः सदाबहार वन से लेकर कटीले वन और सवाना वन तक हुआ है तो वनस्पतियाँ भी कम होती जाएंगी। थोड़ी थोड़ी ऊंचाई को लेकर यहाँ पर थोड़ा अंतर देखने को मिलता है, जैसे हज़ार से दो हज़ार मीटर की ऊंचाई के बीच में अर्ध शीतोष्ण प्रकार के ऊंचे घने वन पाए जाते हैं। पंद्रह सौ से सत्रह सौ पचास की ऊंचाई पर चीड़ के वन काफ़ी मिलते हैं, आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं। दो हज़ार से तीन हज़ार की ऊंचाई पर शुष्क शीतोष्ण वन मिलते हैं, जैसे देवदार, भोजपत्र, चीड़, सिल्वर फर, स्प्रूस वृक्ष वगैरह। अगर चीड़ की बात करें तो इससे लीसा मिलता है, जिससे तारपीन का तेल बनाया जाता है। इसका उपयोग साबुन, पेंट बनाने, कागज़ उद्योग में भी किया जाता है। तो चीड़ का आर्थिक महत्व बहुत ज़्यादा है। तीन हज़ार मीटर से अधिक ऊंचाई पर अल्पाइन वनों पर चरागाह भूमियों का संक्रमण पाया जाता है। इससे ऊपर जाएँ तीन हज़ार से चार हज़ार की मीटर ऊंचाई पर तो silver fir, juniper, pine, birch, spruce, rhododendron आदि वृक्ष मिलते हैं। जो ऋतु प्रयास करने वाले, प्रवास करने वाले समुदाय हैं, जैसे गुज्जर, बकरवाल, गद्दी, भूटिया, इन चरागाहों का भरपूर प्रयोग करते हैं। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यह है कि पश्चिमी हिमालय की अपेक्षा पूर्वी हिमालय की निम्न अक्षांशीय भौगोलिक स्थिति के साथ विषुवत रेखा और समुद्र तटीय से निकटता के कारण न केवल औसत तापमान अधिक रहता है, बल्कि वर्षा भी अधिक मात्रा में होती है। ये बात क्या है इसको समझिए। जैसे देखें आप यहाँ भूमध्य रेखा है तो जो जम्मू कश्मीर वाला भाग होगा वह दूर होगा, जो एवरेस्ट वाला नेपाल वाला भाग होगा ये भूमध्य रेखा के पास में होगा। तो ये निम्न अक्षांशीय स्थिति है, ये उच्च अक्षांशीय स्थिति है। तो दोनों के अक्षांशों में परिवर्तन की वजह से थोड़ा तो अंतर आएगा ही ना। तो इसको पूर्वी हिमालय कहिए, इसको पश्चिमी हिमालय कहिए, तो आपको स्टेटमेंट समझ में आ जाएगा कि क्या कह रहा है कि पश्चिमी हिमालय की अपेक्षा पूर्वी हिमालय की निम्न अक्षांशीय भौगोलिक स्थिति के साथ विषुवत रेखा और समुद्र से निकटता के कारण न केवल औसत तापमान अधिक रहता है, बल्कि वर्षा भी अधिक मात्रा में होती है। तो दरअसल ये कारण बनती है कि पश्चिमी हिमालय की अपेक्षा पूर्वी हिमालय में प्राकृतिक वनस्पतियों की सघनता, जैवभार और जैव विविधता अधिक है। तो कहाँ पर जैव विविधता अधिक है? तो पश्चिमी हिमालय या पूर्वी हिमालय? तो पूर्वी हिमालय में। पश्चिमी हिमालय की अपेक्षा पूर्वी हिमालय का औसत तापमान अधिक होने के कारण सभी प्रकार की प्राकृतिक वनस्पतियों का अधिक ऊंचाई तक विस्तार हुआ है। उदाहरण के तौर पर पश्चिमी हिमालय में शंकुधारी और टुंड्रा वनस्पति कम ऊंचाई से ही मिलने लगती है तथा 4000 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले पर्वतीय क्षेत्रों में अत्यंत कम तापमान होने के कारण टुंड्रा वनस्पति का विकास भी नहीं हो पाता है। यहाँ एक चार्ट दिया है, इसके माध्यम से समझते हैं कि अगर हम पूर्व से पश्चिम की ओर चलते हैं तो यहाँ पर कई नाम दिए गए हैं, इनको देखिए। सदाबहार वनस्पति, उसके बाद पश्चिम बढ़ेंगे तो अर्ध सदा अर्ध सदाबहार मिलेगा, और पश्चिम बढ़ेंगे तो अर्ध पर्णपाती मिलेगा, और पश्चिम बढ़ेंगे तो शुष्क पर्णपाती, और पश्चिम बढ़ेंगे तो कटीले वनस्पति। अगर ऊंचाई पे बढ़ें तो देखिए ये पूर्वी हिमालय का क्षेत्र है, ईस्टर्न का हिस्सा है मान लीजिए, इसको पश्चिमी हिमालय का यानी कि जम्मू कश्मीर वाला क्षेत्र इसको मान लीजिए, इसको मान लीजिए नेपाल वाला अरुणाचल वाला हिस्सा मान लीजिए। तब इसको समझिए कि जहाँ ये 900 मीटर की ऊंचाई के ऊपर ही देखा जा रहा है, जो वनस्पति पूर्वी हिमालय में 1800 मीटर की ऊंचाई पर मिलती है, वो पश्चिमी में 1500 मीटर की ऊंचाई पर ही मिल जाती है। इसी प्रकार समशीतोष्ण आर्द्र वनस्पति अगर देखें तो पूर्वी हिमालय पर ये 2700 मीटर की ऊंचाई पर मिलती है, जबकि ये थोड़ा कम ऊंचाई 2400 मीटर पर ही पश्चिमी हिमालय में मिल जाती है। तो ये अक्षांशों की वजह से भी है। इसी प्रकार शंकुधारी वन 3300 मीटर ऊंचाई पर मिलते हैं, जबकि यहाँ 3000 की मीटर की ऊंचाई पर ही मिलने लगते हैं। टुंड्रा वनस्पति का विकास देखें तो 3300 मीटर की ऊंचाई पर पूर्वी हिमालय में मिलता है, लेकिन आप देखेंगे तो इनका विकास जो है, आप देखेंगे ये लगभग 4000 की मीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है और इसके ऊपर किसी भी प्रकार की वनस्पति का विकास नहीं है, जबकि पूर्वी हिमालय में वनस्पतियों का विकास पाया जाता है। तो पूर्वी हिमालय और पश्चिमी हिमालय में थोड़ा सा अंतर है, चार्ट के जरिए यहाँ समझाने की कोशिश की गई है। जैसे जैसे वर्षा की मात्रा में क्रमशः कमी होगी, वैसे वैसे जो वन पाए जाएंगे वो यहाँ पर एरो के माध्यम से आपसे आपको ये, ये भी समझाया गया है। तो ये भी आपके लिए फैक्ट हो जाता है, इंपॉर्टेंट है। सदाबहार वनस्पति, अर्ध सदाबहार वनस्पति, आर्द्र पर्णपाती, शुष्क पर्णपाती, कटीले वनस्पति सवाना। तो यहाँ पूर्व से पश्चिम मेरा जाने का मतलब यही था कि वर्षा की मात्रा में जैसे जैसे कमी आती जाएगी, वन जो है आपके वो बदलते जाएंगे। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि जो घास भूमि वनस्पति है सवाना तुल्य है, तो विश्व की जो सवाना वनस्पति है उससे ये भारत के अलग हैं, लेकिन जो छोटे घास के मैदान हैं उनको ही सवाना तुल्य वनस्पति है, घास भूमि वनस्पति प्रदेश की संज्ञा दी गई है। तो देश के पश्चिमी शुष्क क्षेत्रों में फैले निम्न चरागाह और हिमालय की श्रेणियों में अल्पाइन क्षेत्र में पाए जाते हैं। इनको जम्मू कश्मीर में मर्ग, उत्तराखंड के गढ़वाल में बुग्याल के नाम से पुकारा जाता है। तमिलनाडु, नीलगिरी के सदाबहार वनों में भी घास प्रदेश पाए जाते हैं। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है आर्द्र भूमियाँ। देखिए, आर्द्र भूमि वह भू क्षेत्र होता है जिसमें नम और शुष्क दोनों वातावरण विशेषताएं पाई जाती हैं। इन क्षेत्रों को भूमि उथले पानी की सतह से ढकी होती है। तो होता क्या है कि रामसर सम्मेलन इस पे हुआ, इसमें आर्द्र भूमियों को परिभाषित किया गया है। तो इसके अनुसार क्या होता है, नम भूमि क्षेत्र के अंतर्गत दलदली कच्छ क्षेत्र जो कृत्रिम या प्राकृतिक दोनों हो सकती है, अस्थायी अस्थायी दोनों हो सकती है, जिसमें पानी रुका हो या बहता हो वो भी हो सकता है। और इसमें ऐसे समुद्री क्षेत्रों को भी शामिल किया जाता है जिसकी गहराई छः मीटर से अधिक नहीं है निम्न ज्वार के समय। तो ये आपसे पूछा सकता है कि इनमें से कौन सा रामसर सम्मेलन के अनुसार आर्द्र भूमि हो सकती है, तो ये शर्तें रखी जा सकती हैं। इसी प्रकार जो परिभाषा दी गई है उसके आधार पर जो मैनग्रोव वन है उनमें प्रवाल भित्ति, ज्वारनदमुख, क्रीक, खाड़ी, तालाब, दलदल, झीलों आदि को सम्मिलित किया जाता है। ठीक है, तो जो ये रामसर सम्मेलन है इसकी शुरुआत उन्नीस सौ इकहत्तर में ईरान के रामसर नामक स्थल से हुई थी। भारत इसमें उन्नीस सौ बयासी में शामिल हुआ। तो दो डेट इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ बयासी। दो फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है। अगर वर्तमान में देखें तो भारत में रामसर स्थलों की संख्या उनचास है। जो करंट का टॉपिक है वो रामसर साइट्स को लेके मैं आऊँगा, जिसमें आपको ये सारे इंपॉर्टेंट मिल जाएंगे कि कौन-कौन से कहाँ पर स्थित हैं। जो इसका अगला लेक्चर होगा उसको हम लोग लेकर के आएंगे, जिसमें हम लोग वन नीति और जो आ, वन रिपोर्ट है लेटेस्ट, उसको यहाँ पर डिस्कस किया गया है बुक में, उसको भी हम लोग देखेंगे। तो प्राकृतिक वनस्पति को लेकर के क्वेश्चन रामसर साइट से भी खूब आते हैं, लेकिन ये करंट का टॉपिक है तो मैं यहाँ पर इसको डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। ये जैसे ही करंट में देखेंगे तो आपको वहाँ पर लेटेस्ट कितने हैं और कहाँ कहाँ पर कौन सा स्थित है, कौन सा नया जोड़ा गया है, वो आपको मिल जाएगा। रामसर साइट्स का टॉपिक अलग से डिस्कस किया जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जिसमें राष्ट्रीय वन नीति की व्याख्या करेंगे और जो I S F R है, जो फॉरेस्ट रिपोर्ट है, उसके भी हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।